Hello student, welcome to back my YouTube channel dk life study में आपका स्वागत है। तो चलिए आज हम लोग 12th क्लास का हिस्ट्री का देख सकते हैं फ्रेंड 2019 से लेकर 2023 तक एक ही वीडियो में यहाँ पे लेकर आए हैं, बिल्कुल महामैराथन का क्लास है फ्रेंड। तो चलिए वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए फ्रेंड, चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि देख सकते हैं पल पल की अपडेट यहाँ से आपको मिलती रहेगी। तो चलिए आज हम लोग हिस्ट्री का 2009 से लेकर यहाँ पे 2023 तक के क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं बिल्कुल एक ही वीडियो में। तो चलिए देख सकते हैं पहला नंबर जो क्वेश्चन है कि धाम महापात्रों को किसने नियुक्ति किया? ए है कनिष्क, बी है चंद्रगुप्त मौर्य, सी है बिंदुसार और डी है अशोक। तो देख सकते हैं धाम महापात्र का नियुक्ति किया था अशोक ने। किसने किया था फ्रेंड? अशोक ने किया था। देख सकते हैं धाम महापात्र का जो नियुक्ति किया था वह अशोक ने किया था। एक का हो जाएगा ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा। चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं दूसरा नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि त्रिपिटक का राजरोहण तिथि है। जो त्रिपिटक का राजरोहण तिथि क्या है? ए अड़तालीस ईसा पूर्व, बी अठहत्तर, सी अठासी और यहाँ पे डी है जो देख सकते हैं फ्रेंड डी है अंठानवे, डी है अंठानवे। तो क्या हो जाएगा? तो हो जाएगा फ्रेंड इसका जो हो जाएगा त्रिपिटक का राज जो रोहन हुआ था वह अठहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर देख सकते हैं, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि त्रिपिटक साहित्य है ए जैन धर्म का, बी बौद्ध धर्म, सी शैव धर्म या डी वैष्णव धर्म। तो त्रिपिटक है फ्रेंड जो देख सकते हैं त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। त्रिपिटक किससे संबंधित है? त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। देख सकते हैं तीन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत में नया सिद्धांत क्या जोड़ा था? महावीर ने जो पार्श्वनाथ का सिद्धांत था उसके साथ नया सिद्धांत क्या जोड़ा था? ए सत्य, बी अहिंसा, सी अपरिग्रह या डी ब्रह्मचर्य। तो महावीर ने जो पार्श्वनाथ के साथ नया सिद्धांत जोड़ा था वह ब्रह्मचर्य का सिद्धांत जोड़ा था। क्या जोड़ा था फ्रेंड? वह ब्रह्मचर्य का सिद्धांत जोड़ा था। चार का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में कि महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? ए पंद्रह दिन, बी सोलह, सी सत्रह या डी अठारह। तो महाभारत का युद्ध चला था फ्रेंड, जो कि देख सकते हैं क्या हो जाएगा, तो महाभारत का युद्ध हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अठारह दिनों तक चला था। तो चलिए देख सकते हैं महाभारत का युद्ध हुआ था, अठारह दिनों तक चला था, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? ए 1506, बी 1510, सी 1512, डी 1520। तो पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार किया था 1510 में। कब किया? देख सकते हैं फ्रेंड, पुर्तगालियों ने गोवा पर अधिकार 1510 में किया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, सहायक संधि की नीति कार्यान्वित है। सहायक संधि की नीति किससे संबंधित है? ए बेंटिक से, बी कार्नवालिस से, सी वेल्जली या डी लॉर्ड डलहौजी से। तो देख सकते हैं फ्रेंड, सहायक संधि का जो संबंध है वह लॉर्ड वेल्जली से संबंधित है। किससे? लॉर्ड वेल्जली से, यानी सात का ऑप्शन नंबर बी हो, सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में कि अवध में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? अवध में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? A Mangal Pandey, B Tatya Tope, C Begum Hazrat Mahal या डी लक्ष्मीबाई। तो अवध से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति लड़ा था कौन? बेगम हजरत महल हो जाएगा। अवध से कौन लड़ा था? देख सकते हैं अवध से अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति था उसका देख सकते हैं नेतृत्व बेगम हजरत महल ने किया था। तो देख सकते हैं इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर आठ का सी हो जाएगा। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं नौ नंबर क्वेश्चन है कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ हुआ था। ए दस मई, देख सकते हैं ए दस मई, बी हो जाएगा तेरह मई, सी अठारह मई या डी छब्बीस मई। तो देख सकते हैं फ्रेंड अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह आरंभ हुआ था वह हुआ था दस मई को। कब हुआ था? अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ हुआ था दस मई को हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है दसवां नंबर क्वेश्चन में क्या करा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन माने जाते हैं? A Umesh Chandra Banerjee, B A O Hume या सी बिपिन चंद्र पाल या डी बाल गंगाधर तिलक। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम को माना जाता है। कब हुआ था? 1885 में हुआ था। याद रखिएगा फ्रेंड, ए ओ ह्यूम के द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना 1885 में हुआ था। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या करा है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने किया? ए हरिहर एवं बुक्का, बी देवराय प्रथम, सी कृष्णदेव राय या डी सदा, देख सकते हैं सदाशी राय। तो देख सकते हैं फ्रेंड, विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना था वह हरिहर एवं बुक्का दोनों भाई ने किया था। किस वंश के नाम पर? संगम वंश के नाम पर। याद रखिएगा फ्रेंड, संगम वंश के नाम पर किया था। कब? 1336 में। 1336 में हरिहर एवं बुक्का के द्वारा विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुआ था। यानी देख सकते हैं ग्यारह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया था? उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया था? A Kabir, B Guru Nanak, C Ramanand या डी हो जाएगा देख सकते हैं चैतन्य महाप्रभु। तो देख सकते हैं फ्रेंड, इसका जो हो जाएगा उत्तर भारत में जो भक्ति आंदोलन का आरंभ किया था वह किया था फ्रेंड रामानंद ने किया था। किसने? उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन का आरंभ रामानंद ने किया था। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड कि कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan या डी औरंगजेब। तो देख सकते हैं तेरह का क्या हो जाएगा फ्रेंड, कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो तेरह का हो जाएगा option number B, option number B हो जाएगा। कैप्टन हॉकिंस जहांगीर के दरबार में आया था। किसके दरबार में? जहांगीर के दरबार में आया था। यानी तेरह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं फ्रेंड चौदह नंबर जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से अकबर किस पर अधिकार नहीं कर सका? ए मेवाड़, बी मारवाड़, सी चित्तौड़ या डी जोधपुर। तो देख सकते हैं निम्नलिखित में से अकबर किस पर अधिकार नहीं कर सका, तो यह हो जाएगा चित्तौड़। चित्तौड़ पर अकबर अधिकार नहीं कर सका, यानी चौदह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चौदह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मुगल बादशाह को आलमगीर के नाम से जाना जाता है? आलमगीर के नाम से किस मुगल बादशाह को जाना जाता है? देख सकते हैं यहाँ पे चार ऑप्शन दिया गया है फ्रेंड, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब और बहादुर शाह। तो आलमगीर के नाम से औरंगजेब को जाना जाता है। आलमगीर के नाम से किसे जाना जाता है फ्रेंड? तो आलमगीर के नाम से औरंगजेब को जाना जाता है। पंद्रह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए सोलह नंबर देख सकते हैं, सोलह नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, देख सकते हैं फ्रेंड कि गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? ए 1910, बी 1911, सी 1912 या डी 1914। तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1911 में हुआ था। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1911 में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? ए खिलाफत, बी असहयोग, सी सविनय अवज्ञा, डी भारत छोड़ो। तो 1942 में जो आंदोलन हुआ था फ्रेंड, भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, जो कि महात्मा गांधी जी ने किया था। किसने? महात्मा गांधी जी ने किया था। महात्मा गांधी जी ने किया था। देख सकते हैं सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? A Gandhi ji, B Jawaharlal Nehru, C doctor Rajendra Prasad या डी सुभाष चंद्र बोस। तो देख सकते हैं अठारह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड। दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। किसने दिया था फ्रेंड? दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। यानी देख सकते हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं भारतीय संविधान के प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन है? देख सकते हैं फ्रेंड प्रारूप समिति के अध्यक्ष ए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या बी, देख सकते हैं यहाँ पे बी सच्चिदानंद सिन्हा या सी राजगोपालचारी या डी बी आर अंबेडकर। तो देख सकते हैं समिति का, समिति का अध्यक्ष पूछ रहा है फ्रेंड, भारतीय संविधान के प्रारूप समिति का अध्यक्ष पूछ रहा है, तो समिति का अध्यक्ष में हो जाएगा doctor B R Ambedkar ji थे। कौन थे? Doctor B R Ambedkar ji थे, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता निहित है। तो भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता कहाँ निहित है? ए राष्ट्रपति में, बी प्रधानमंत्री, सी न्यायपालिका या डी संविधान में। तो 20 का क्या हो जाएगा फ्रेंड? तो 20 का हो जाएगा option number D, option number D हो जाएगा, यानी संविधान में निहित है। भारतीय संविधान में जो अनुसार संप्रभुता संविधान में निहित है, 20 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन में कि राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो का अवशोषण किस वर्ष मिले थे? देख सकते हैं राखल दास राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो का अवशेष किस वर्ष मिला? ए 1920, बी 1921, सी 1922 या डी 1923। तो क्या हो जाएगा फ्रेंड? तो देख सकते हैं कि इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो का खोज 1922 में किया था। कब किया था फ्रेंड? मोहनजोदड़ो का जो अवशेष था वह 1922 में किया था। इक्कीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का विशाल स्नानागार का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है? सिंधु घाटी सभ्यता में जो विशाल स्नानागार का जो अवशेष है कहाँ से प्राप्त हुआ? ए हड़प्पा, बी मोहनजोदड़ो, सी कालीबंगन या डी देख सकते हैं लोथल। तो क्या हो जाएगा फ्रेंड? तो यह हो जाएगा मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। किससे? मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था, यानी देख सकते हैं 22 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि 16 महाजनपद में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन था? A Magadh, B Anavati, C Kosal या डी गंगाधर। तो देख सकते हैं 16 जनपद में सबसे शक्तिशाली जनपद था जो कि मगध था। कौन था फ्रेंड? देख सकते हैं सबसे शक्तिशाली जनपद मगध था, यानी 23 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 23 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है अर्थशास्त्र और इंडिका के इंडिका में किस राजवंश के विषय की जानकारी मिलती है? अर्थशास्त्र और इंडिका में किस राजवंश के विषय की जानकारी मिलती है? ए मौर्य, बी कुषाण वंश, सी सातवाहन या डी गुप्त वंश। तो देख सकते हैं अर्थशास्त्र और इंडिका में जो देख सकते हैं किस विषय की जानकारी मिलती है, तो मौर्य वंश की। किसकी? मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। 24 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 24 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, किस शिलालेख में अशोक के कलिंग विजय का उल्लेख है? किस शिलालेख में अशोक का कलिंग विजय का उल्लेख है? ए प्रथम, बी शतम, सी दसम या डी तेरहवा। तो देख सकते हैं कलिंग विजय का जो पता चला है अशोक के तेरहवां शिलालेख में। कौन सा शिलालेख में? तेरहवां शिलालेख। 25 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
चलिए देख सकते हैं 26 नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं वीवीआई है फ्रेंड, आईने अकबरी को कितने भागों में विभक्त है? आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? ए दो, बी तीन, सी चार या डी पाँच। तो आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो देख सकते हैं 26 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड, आईने अकबरी है जो कि पांच भागों में विभक्त है। आईने अकबरी पांच भागों में विभक्त है। चलिए देख सकते हैं 27 नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि औरंगजेब ने अपना अंतिम जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया था? औरंगजेब ने अपना जीवन के अंतिम भाग कहाँ बिताए थे? ए पश्चिम भारत, बी उत्तर भारत, सी पूर्वी भारत या डी दक्षिण भारत। तो औरंगजेब ने अपना जीवन के जो अंतिम भाग बिताया था वह ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड, दक्षिण भारत में बिताए थे। कहाँ? देख सकते हैं औरंगजेब ने अपना जीवन के अंतिम भाग दक्षिण भारत में बिताए थे, यानी 27 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए 28 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं 28 नंबर क्वेश्चन है, स्थापत्य कला का सबसे अधिक विकास किस समय में हुआ था? स्थापत्य कला का जो सबसे अधिक विकास था वह किसके समय में हुआ था? A Akbar, B Jahangir, C Shahjahan या डी औरंगजेब। तो स्थापत्य कला का जो सबसे अधिक विकास हुआ था वह हुआ था, देख सकते हैं, शाहजहां के शासनकाल में हुआ था। कहाँ कब हुआ था फ्रेंड? शाहजहां के शासनकाल में स्थापत्य कला का सबसे ज्यादा विकास हुआ था। 28 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि शेख मुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? शेख मुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? ए दिल्ली, देख सकते हैं ए दिल्ली और बी आगरा, सी फतेहपुर या डी अजमेर। तो शेख मुद्दीन चिश्ती का जो दरगाह है वह अजमेर में स्थित है। कहाँ स्थित है फ्रेंड? अजमेर में स्थित है, यानी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देख सकते हैं 30 नंबर क्वेश्चन है कि इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ए 1600, बी 1605, सी 1610 या डी 1615। तो देख सकते हैं इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जो स्थापना हुई थी वह 1600 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था फ्रेंड? 1600 ईस्वी में हुआ था। 30 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए 31 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं 31 नंबर क्वेश्चन है, किस भारतीय शासक को नेपोलियन की संज्ञा दी गई है? किस भारतीय शासक को नेपोलियन की संज्ञा दी गई है? A Chandragupta Maurya, B Kanishka, C Samudragupta या डी हर्षवर्धन। तो देख सकते हैं भारत किस भारतीय को नेपोलियन की संज्ञा दी गई है? तो देख सकते हैं इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी समुद्रगुप्त को। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पे सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है।
एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किस राजवंश ने किया? एलोरा के जो कैलाश मंदिर का निर्माण है किस राजवंश ने किया? ए चालुक्य वंश, बी चोल वंश, सी पल्लव वंश या डी देख सकते हैं राष्ट्रकूट वंश। तो एलोरा के जो कैलाश मंदिर है उसका निर्माण राष्ट्रकूट के द्वारा किया गया था, राष्ट्रकूट वंश के द्वारा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि स्तूप का संबंध किस धर्म से है? ए बौद्ध धर्म, बी जैन, सी ब्राह्मण, डी ईसाई धर्म। तो क्या हो जाएगा फ्रेंड, फटाफट कमेंट करके बताइए स्तूप का संबंध किस धर्म से है। तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्तूप का संबंध है जो कि बौद्ध धर्म से है। स्तूप का संबंध किस धर्म से है? बौद्ध धर्म से है। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि अलबरूनी किसके साथ भारत आया था। बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है फ्रेंड। अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? ए मोहम्मद बिन कासिम, बी मोहम्मद गजनी, सी मोहम्मद गौरी या डी बाबर। तो मोहम्मद देख सकते हैं अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो यह मोहम्मद गजनी के साथ, मोहम्मद गजनी के साथ अलबरूनी भारत आया था। 24 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देख सकते हैं फ्रेंड, 24 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अलबरूनी के साथ अलबरूनी मोहम्मद गजनी के साथ आया था, यानी चौबीस चौंतीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि इब्न बतूता, इब्न बतूता किस देश के निवासी था? इब्न बतूता किस देश के निवासी था? ए मिस्र, बी पुर्तगाल, सी मोरक्को, डी फ्रांस। तो इब्न बतूता किस देश के निवासी था फ्रेंड? तो यह हो जाएगा मोरक्को का। इब्न बतूता मोरक्को का निवासी था। 35 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए 36 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं फ्रेंड, 36 नंबर क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ए 1902, बी 1906, सी 1907 या डी 1919। तो मुस्लिम लीग की जो स्थापना हुआ था फ्रेंड वह 1906 में हुआ था। कब हुआ था? 1906 में हुआ था। 36 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था? ए 1919, बी 1920, सी 1921 या डी 1922। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था फ्रेंड 1919 को हुआ था। कब हुआ था? 1919 को हुआ था।
देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है फ्रेंड। देख सकते हैं डांडी किस राज्य में स्थित है? A Bihar, B Uttar Pradesh, C Gujarat या डी महाराष्ट्र। तो डांडी किस राज्य में स्थित है? बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है। तो देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, डांडी है जो गुजरात में स्थित है। डांडी गुजरात में स्थित है। किस राज्य में? गुजरात में स्थित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड कि पूना समझौता किस वर्ष हुआ? ए 1932। देख सकते हैं ऑप्शन ए ही हो जाएगा फ्रेंड, पूना समझौता 1932 में हुआ था। पूना समझौता 1932 में हुआ था। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका प्रकाशन अबुल कलाम आजाद ने किया? A New India, B Ali Hilal या सी कारमेड या डी यंग इंडिया। तो देख सकते हैं अबुल कलाम आजाद ने किसका प्रकाशन किया था? तो 40 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा फ्रेंड, अली हाल। देख सकते हैं अली हिलाल का जो प्रकाशन था वह अबुल कलाम आजाद ने किया था। 40 का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं फ्रेंड नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन देखेंगे, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? ए पूर्व पाषाण युग, बी नव पाषाण युग, सी लौह युग या डी कांस्य युग। तो हड़प्पा सभ्यता है जो कि कांस्य युग की सभ्यता है। कौन सा युग के? कांस्य युग की सभ्यता है। यानी देख सकते हैं पहला का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन नीचे में दिया गया है फ्रेंड, देख सकते हैं ए है Mohenjodaro, B Kalibangan, C Lothal, D Rangpur. तो हड़प्पा सभ्यता के सबसे बड़ा नगर मोहनजोदड़ो हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Mohenjodaro, option number A हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका की रचना किसने की थी? इंडिका की रचना किसने किया था? A Kautilya, B Megasthenes, C Alberuni या डी इति संघ। तो प्रसिद्ध ग्रंथ इंडिका की रचना था जो कि मेगास्थनीज ने किया था। इंडिका की रचना किसने किया था? मेगास्थनीज ने। तीसरा का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? A Kalidas, B Banabhatta, C Harisena, D Patanjali. तो प्रयाग प्रशस्ति की रचना की किसने किया था? तो देख सकते हैं चार का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा फ्रेंड, प्रयाग प्रशस्ति की रचना हरिसेन ने किया था। किसने? हरिसेन ने किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है।
देख सकते हैं कि भारतीय इतिहास का कौन सा काल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? भारतीय इतिहास के कौन सा काल को स्वर्ण काल के नाम से जाना जाता है? ए मौर्य काल, बी गुप्त काल। देख सकते हैं फ्रेंड, गुप्त काल हो जाएगा इसका आंसर। गुप्त काल को स्वर्ण काल कहा जाता था। पांच का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गुप्त काल हो जाएगा। देख सकते हैं मुगल काल है और यहाँ पे अंग्रेजों का काल, लेकिन गुप्त काल को स्वर्ण काल कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गुप्त काल के कौन चीनी यात्री भारत आया था? गुप्त काल के कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? ए देख सकते हैं हवेन सांग, बी फहियान, सी इति संग या डी वांग हेवन से। तो वो देख सकते हैं फ्रेंड कि गुप्त काल में कौन सा चीनी यात्री भारत आया था। तो देख सकते हैं छह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुप्त काल में फहियान आया था। कौन आया था फ्रेंड? फहियान आया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? ए संस्कृत, बी पाली, सी प्राकृतिक या डी हिंदी। तो महाभारत की रचना हुआ था जो कि संस्कृत में हुआ था। कौन सा में? संस्कृत भाषा में हुआ था महाभारत की रचना। सात का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं आठ नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड आठ नंबर, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? A Lumbini, B Bodhgaya, C Sarnath या डी कुशीनगर। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुआ था फ्रेंड बोधगया में। कहाँ हुआ था? बोधगया में हुआ था। यानी आठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? दिगंबर हो जाएगा फ्रेंड, श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? ए हिंदू, बी बौद्ध, सी शैव, डी जैन। तो श्वेतांबर और दिगंबर हैं जो कि जैन धर्म से संबंधित है। किससे? जैन धर्म से संबंधित है। देख सकते हैं नौ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए देख सकते हैं दस नंबर क्वेश्चन है, अशोक किस वंश का शासक था? अशोक किस वंश का शासक था? ए नंद वंश, बी मौर्य, सी गुप्त या डी चोल वंश। तो अशोक किस वंश का शासक था? तो अशोक मौर्य वंश का शासक था। अशोक किस वंश के था? मौर्य वंश का शासक था। यानी दस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अकबरनामा की रचना किसने की? देख सकते हैं अकबरनामा की रचना किसने की? A Amir Khusro, B Al Biruni, C Ibn Battuta, D Abul Fazl. Akbarnama की रचना किसने किया था? तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अकबरनामा की रचना अबुल फजल ने किया था। किसने? अबुल फजल ने। ग्यारह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देख सकते हैं बारह नंबर क्वेश्चन है, बारह नंबर क्वेश्चन में कि पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? ए 1509, बी 1526, सी 1556, डी 1761। तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था फ्रेंड, वह हुआ था 1526 में। किसके बीच? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 21 अप्रैल 1526 को। बारह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? A Shahjahan, B Aurangzeb, C Mohammad Shah या डी बहादुर शाह जफर। तो भारत का अंतिम मुगल शासक था बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर था। तेरह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि इब्न बतूता किस देश का यात्री था? इब्न बतूता किस देश का यात्री था? ए मोरक्को, बी मिस्र, सी तुर्की या डी ईरान। तो इब्न बतूता था जो कि मोरक्को का यात्री था। कहाँ का? मोरक्को का यात्री था। चौदह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, विजयनगर का महानतम शासक कौन था? देख सकते हैं विजयनगर का महानतम शासक कौन था? ए वीर नरसिंह, देख सकते हैं वीर नरसिंह, या बी में हो जाएगा, देख सकते हैं कृष्णदेव राय, बी में हो जाएगा कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय, या सी में सदाशिव राय, या डी में अच्युत राय। तो देख सकते हैं कि विजयनगर का सबसे महानतम शासक कृष्णदेव राय था। कौन था फ्रेंड? विजयनगर का सबसे महान शासक कृष्णदेव राय था। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गोरपुरम का संबंध है ए गाय से, बी नगर से, सी व्यापार से, डी मंदिर से। तो गोरपुरम का संबंध है फ्रेंड जो कि मंदिर से संबंधित है। गोरपुरम किससे संबंधित है? मंदिर से। सोलह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि वीर शैव लिंगायत आंदोलन का जनक कौन थे? वीर शैव लिंगायत आंदोलन का जनक कौन थे? ए कबीर, बी गुरु नानक, सी देख सकते हैं वासवना या डी कराईकल। तो देख सकते हैं सत्रह का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वसवना। वसवना था जो कि लिंगायत आंदोलन का जनक था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, ख्वाजामुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? ख्वाजामुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? ए आगरा, देख सकते हैं A Delhi, B Agra, C Jaipur या डी यहाँ पे अजमेर। तो देख सकते हैं ख्वाजामुद्दीन चिश्ती का दरगाह अजमेर में स्थित है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं ताजमहल का निर्माण किसने किया? ताजमहल का निर्माण किसने किया? A Akbar, B Jahangir, C Aurangzeb, D Shahjahan. तो ताजमहल का निर्माण था जो कि देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड, शाहजहां ने किया। किसने? शाहजहां ने किया। उन्नीस का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी को परिवर्तित की थी? दिल्ली से दौलताबाद के लिए किस शासक ने अपनी राजधानी को परिवर्तित की थी? A Balban, B Muhammad bin Tughlaq, C Alauddin Khilji या डी अकबर। तो देख सकते हैं अपनी राजधानी को परिवर्तित की थी मोहम्मद बिन तुगलक ने। किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से दौलताबाद अपनी राजधानी को परिवर्तित की थी। बीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया? गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया? ए 1920, बी 1922, सी 1930 या डी 1942। तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन जो प्रारंभ शुरू किया था फ्रेंड, वह 1920 में शुरू किया था। कब किया था फ्रेंड? 1920 में किया था। देख सकते हैं इक्कीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन 1920 में आरंभ किया था। देख सकते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन है। बाईस नंबर क्वेश्चन में देख सकते हैं फ्रेंड, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुआ था? ए अठारह सौ सत्तावन, बी अठारह सौ पचहत्तर, सी अठारह सौ पचासी या डी उन्नीस सौ पाँच। तो देख सकते हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में किया था, अठारह सौ पचासी में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कर रहा है, बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई थी? बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई थी? ए 1905, बी 1906, सी 1911 या डी 1914। तो बंगाल विभाजन की घोषणा 1900, देख सकते हैं फ्रेंड कब किया था? बंगाल विभाजन की जो घोषणा किया गया था वह 1905 में किया गया था। किस वर्ष? 1905 में किया था बंगाल विभाजन की घोषणा। तेईस का हो जाएगा option number A. Next number question है।
कि इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसने किया? इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसने किया? A Bhagat Singh, B Chandrashekhar Azad, C Subhash Chandra Bose, D Gandhi ji. तो इंडियन नेशनल आर्मी का जो गठन हुआ था वह ऑप्शन नंबर सी, देख सकते हैं option number C Subhash Chandra Bose ji ने किया था। किसने? सुभाष चंद्र बोस ने किया था इंडियन नेशनल आर्मी का गठन। देख सकते हैं ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, भारत किस वर्ष गणतंत्र बना? भारत किस वर्ष गणतंत्र बना? ए उन्नीस सौ सैंतालीस या देख सकते हैं फ्रेंड बी उन्नीस सौ पचास, सी उन्नीस सौ बावन, डी उन्नीस सौ संतावन। तो देख सकते हैं फिर, देख सकते हैं फ्रेंड भारत गणतंत्र हुआ था 1950 को। कब? 1950, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि त्रिपिटक साहित्य का संबंध है ए जैन धर्म से, बी बौद्ध, सी शैव या डी वैष्णव धर्म से। तो त्रिपिटक साहित्य का संबंध हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा बौद्ध धर्म से। किससे? बौद्ध धर्म से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि कनिष्क का राजरोहण कब हुआ था? ए अड़तालीस, बी अठहत्तर, सी अठासी, डी अंठानवे। तो देख सकते हैं कनिष्क का राजरोहण अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? अठहत्तर ईस्वी में हुआ था। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? ए पंद्रह, बी सोलह या सी देख सकते हैं सत्रह और डी अठारह, सी सत्रह डी अठारह। तो महाभारत का युद्ध अठारह दिनों तक चला था। कितना? अठारह दिनों तक चला था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं अशोक के किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है? अशोक के किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है? ए दसवां, बी बारहवां, सी तेरहवां, डी सोलहवां। तो अशोक का किस अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है? तो यह हो जाएगा तेरहवां। देख सकते हैं अशोक का तेरहवां अभिलेख में कलिंग युद्ध का वर्णन किया गया है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि चोलों की सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई कौन थी? चोलों की सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई कौन थी? ए उर, बी मंडलम, सी देख सकते हैं वलनाडु या डी कुर्रम। तो चोलों की सबसे छोटी इकाई को उर कहा जाता था। क्या कहा जाता था? उर कहा जाता था, यानी पांच का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।
नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं बहुत ही वीवीआई क्वेश्चन है, राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? ए कलहन, देख सकते हैं पतंजलि, बी बाणभट्ट, सी विशाखदत्त या डी कलहन। तो राजतरंगिणी का जो लेखक हो जाएगा फ्रेंड वह कलहन हो जाएगा। कलहन के द्वारा राजतरंगिणी लिखा गया था। छह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कलहन के द्वारा राजतरंगिणी लिखा गया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं अर्थशास्त्र की रचना कब हुई थी? ए छठी शताब्दी ईसा पूर्व, बी पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व, सी चौथी शताब्दी ईसा पूर्व या डी तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व। तो अर्थशास्त्र के रचना हुआ था चौथी शताब्दी के पूर्व में, चौथी शताब्दी के पूर्व में। सात का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि पतंजलि के महाभाष्य से हमें जानकारी मिलती है। पतंजलि के जो महाभाष्य हैं जिससे क्या जानकारी मिलती है? ए गुप्त काल की, बी मौर्य काल, सी प्राक काल या डी इनमें से कोई नहीं। तो देख सकते हैं कि पतंजलि के महाभाष्य से जो जानकारी मिलती है वह गुप्त काल की जानकारी मिलती है। किस काल की? गुप्त काल की जानकारी मिलती है। आठ का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए नौ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, देख सकते हैं पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की जो संख्या है वह कितनी है? ए सोलह, बी अठारह, सी उन्नीस, डी बीस। तो नौ का क्या हो जाएगा फ्रेंड? पुराणों की संख्या हो जाएगा जो अठारह होती है। पुराण पुराणों की संख्या अठारह है, यानी नौ का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं दस नंबर क्वेश्चन है कि मौर्यकालीन टकसाल के प्रधान कौन था? मौर्य काल में जो टकसाल का प्रधान कौन था? देख सकते हैं ए हो जाएगा, ए हो जाएगा कोषाध्यक्ष, बी मुद्राध्यक्ष, सी पान्याध्यक्ष या डी लक्षण, देख सकते हैं लक्षणा या अध्यक्ष। तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लक्षणा या अध्यक्ष हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अलबरूनी भारत में किसके साथ आया था? अलबरूनी भारत में किसके साथ आया था? A Mohammad Ghazni, B Mohammad bin Qasim, C Mohammad Ghori या डी तैमूर। तो देख सकते हैं अलबरूनी भारत में आया था मोहम्मद गजनी के साथ। किसके साथ? मोहम्मद गजनी के साथ आया था। ग्यारह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत की प्रथम और अंतिम महिला शासक कौन थी? A Chanda Bibi, B Noorjahan, C Razia Sultan या डी मुमताज महल। तो देख सकते हैं दिल्ली सल्तनत की प्रथम प्रथम एवं अंतिम महिला शासक थी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा रजिया सुल्तान। कौन थी फ्रेंड? रजिया सुल्तान थी, यानी बारह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे।
निम्नलिखित इतिहासकारों में कौन अकबर के समकालीन था? ए फरिश्ता, बी बदायूं। देख सकते हैं अकबर के समकालीन कौन था? फरिश्ता, बदायूं, या देख सकते हैं यहाँ पे हो जाएगा दो ऑप्शन आओ है फ्रेंड, यहाँ पे मुल्ला उद या मोहम्मद खान। तो देख सकते हैं मोहम्मद खान था जो कि अकबर के समकालीन थे। कौन? Mohammad Khan. Option number D हो जाएगा। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि दीन इलाही संबंधित है। दीन इलाही किससे संबंधित है? ए बाबर से, बी हुमायूं से, सी अकबर या डी जहांगीर। तो दीन इलाही किससे संबंधित है फ्रेंड? तो यह हो जाएगा अकबर से संबंधित है। दीन इलाही किससे? अकबर से संबंधित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि कुतुब मीनार का निर्माण शुरू किसने किया? कुतुब मीनार का जो निर्माण है वह शुरू किसने किया था? देख सकते हैं कुतुब मीनार का जो निर्माण, देख सकते हैं कुतुब मीनार का जो निर्माण शुरू था वह A Qutubuddin Aibak, B Iltutmish, C Razia Sultan या डी गयासुद्दीन खिलजी। तो यह हो जाएगा, देख सकते हैं कुतुब मीनार का निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक हो जाएगा फ्रेंड। देख सकते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण शुरू किया था। पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं फ्रेंड सोलह नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है। सोलह नंबर लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? A Bahlol Lodi, B Sikandar Lodi, C Ibrahim Lodi या डी काफूर लोदी। तो देख सकते हैं लोदी वंश का अंतिम शासक था जो कि देख सकते हैं यहाँ पे सी हो जाएगा फ्रेंड। लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था। लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था। सोलह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि किस प्रशासनिक सुधार के लिए शेरशाह खास तौर पर जाना जाता है? ए बाजार नियंत्रण, बी भूमि सुधार व्यवस्था, सी मानसादारी व्यवस्था या डी विधि नियंत्रण व्यवस्था। देख सकते हैं किस प्रशासनिक सुधार के लिए शेरशाह खास तौर पर जाना जाता था, तो यह ऑप्शन नंबर बी भूमि सुधार व्यवस्था हो जाएगा। भूमि सुधार व्यवस्था के लिए शेरशाह खास तौर पर जाने जाते थे। सत्रह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं सहायक संधि, सहायक संधि की नीति कार्यान्वित थी किससे संबंधित था? A Bentinck, B Cornwallis, C Wellesley या डी डलहौजी। सहायक संधि की जो नीति संबंधित थी वह लॉर्ड वेल्जली से संबंधित था। किससे? लॉर्ड वेल्जली से। सहायक संधि अठारह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ हुआ था, ए दस मई, बी तेरह, सी अठारह, डी छब्बीस। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आरंभ दस मई से शुरू हुआ था। कब से? दस मई से शुरू हुआ था, यानी देख सकते हैं उन्नीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ? ए खिलाफत, बी असहयोग, सी सवर्ण अवज्ञा या डी भारत छोड़ो। तो 1942 में आंदोलन आरंभ हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन। कौन सा आंदोलन? भारत छोड़ो आंदोलन। 20 का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि व्यापकत्व का सिद्धांत का संबंध था। व्यापकत्व का जो सिद्धांत का संबंध था, A Lord Curzon, B Lord Dalhousie, C Lord Lytton या डी मिंटो। तो व्यापकत्व का जो सिद्धांत का संबंध था वह हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी से संबंधित था। किससे? लॉर्ड डलहौजी से। इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। व्यापकत्व का संबंध था लॉर्ड डलहौजी से। इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अस्थाई बंदोबस्त जुड़ा हुआ था। अस्थाई बंदोबस्त किससे जुड़ा हुआ था? A Warren Hastings, B Wellesley, C Cornwallis, D Ripon. तो देख सकते हैं स्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस से जुड़ा हुआ था। किससे? लॉर्ड कॉर्नवालिस से जुड़ा हुआ था। बाईस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं संथाल विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? ए तस भगत ने, या देख सकते हैं यहाँ पे बी दुबिया भोसाई ने, या सी भागीरथ ने, या डी सिद्धू एवं कान्हू ने। तो संथाल विद्रोह का नेतृत्व सिद्धू एवं कान्हू ने किया था। किसने? सिद्धू एवं कान्हू ने किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष आरंभ किया? ए 1920, बी 1922, सी 1930 या डी 1942। तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था 1920 में। देख सकते हैं गांधी जी ने असहयोग आंदोलन किया था 1920 में शुरू किया था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में क्या कह रहा है, जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने। कब बने थे? ए 1946, बी 1947, सी 1948, डी उन्नीस सौ उनचास। जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रथम प्रधानमंत्री उन्नीस सौ सैंतालीस में बने थे। कब बने थे? उन्नीस सौ सैंतालीस में बने थे। पच्चीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं, नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है।
हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? तो हड़प्पा सभ्यता में सबसे बड़ा नगर मोहनजोदड़ो को कहा जाता था। किसको? मोहनजोदड़ो को कहा जाता था, यानी पहला का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं धाम का शुरुआत किसने किया था फ्रेंड? तो धाम महापात्र का जो शुरुआत था वह देख सकते हैं ए दूरचंद्रगुप्त मौर्य या अशोक, सी कनिष्क, डी बिंदुसार। तो धाम महापात्र का शुरुआत अशोक ने किया था। धाम महापात्र का शुरुआत अशोक ने किया था। हीयान महायान, देख सकते हैं हीयान और महायान संप्रदाय किस धर्म से संबंधित है? ए जैन, बी बौद्ध, या सी हिंदू, या डी सिख। तो देख सकते हैं हीयान महायान किस धर्म से संबंधित था? तो यह हो जाएगा, देख सकते हैं ऑप्शन नंबर बी हीयान महायान बौद्ध धर्म से संबंधित है। देख सकते हैं हीयान और महायान बौद्ध धर्म से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि देख सकते हैं कि अकबर निम्नलिखित में से किस पर अधिकार नहीं कर सका? अकबर निम्नलिखित में से किस पर अधिकार नहीं कर सका? तो देख सकते हैं यहाँ पे तीन ऑप्शन दिया गया है, मारवाड़, मेवाड़, जोधपुर और एक ऑप्शन नीचे में है चित्तौड़। तो अकबर है जो चित्तौड़ पर अधिकार नहीं कर सका, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन मुगल शासक आलमगीर के नाम से जाना जाता है? ए जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब या बहादुर शाह। तो आलमगीर के नाम से जाना जाता है औरंगजेब को। किसको? औरंगजेब को आलमगीर के नाम से जाना जाता है। पांच का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र एवं इंडिका से किस राजवंश के विषय की जानकारी मिलता है? ए मौर्य, बी गुप्त, सी कुषाण या डी सातवाहन। तो यह हो जाएगा इंडिका और अर्थशास्त्र में इंडिका में मिलता है मौर्य वंश का इतिहास। किस वंश का? मौर्य वंश का इतिहास मिलता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, स्तूप का संबंध किस धर्म से है? स्तूप का संबंध किस धर्म से है? ए जैन, बी बौद्ध, सी ब्राह्मण, डी ईसाई। तो स्तूप का संबंध बौद्ध धर्म से है। स्तूप का संबंध किस धर्म से है? बौद्ध धर्म। सात का हो जाएगा option number B. Next number question है कि एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किस राजवंश ने किया? एलोरा के जो कैलाश मंदिर है जिसका निर्माण किस राजवंश ने किया? A Chola, B Pallava, C Chalukya, D Rashtrakuta. तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राष्ट्रकूट वंश ने एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है।
कि बाबर की आत्मकथा का क्या नाम है? बाबर की आत्मकथा का क्या नाम है? ए बाबरनामा, बी तुजुक ए बाबरी, सी देख सकते हैं किताब उल हिंद या डी रहेला। तो बाबर के आत्मकथा का नाम बाबरनामा है। क्या है? बाबरनामा। नौ का हो जाएगा option number A. Next number question है, आईने अकबरी नामक प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना किसने की? आईने अकबरी नामक जो प्रसिद्ध ग्रंथ था जिसकी रचना किसने की? A Abul Fazal, B Akbar, C Fauji या डी देख सकते हैं बहादुर रहीम खनखना। देख सकते हैं अब्दुल रहीम खनखना। तो देख सकते हैं आईने अकबरी का जो प्रसिद्ध ग्रंथ है फ्रेंड, जिसका रचनाकार अबुल फजल ने किया था। आईने अकबरी का जो रचनाकार था वह अबुल फजल। दस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध इक्कीस अप्रैल 1526 को हुआ था। कब हुआ था? 1526 को हुआ था। देख सकते हैं फ्रेंड, ये ऑप्शन नहीं होगा, यहाँ पे नीचे में दिया हुआ है पानीपत का युद्ध हुआ था 1526 में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं विजयनगर के सबसे महान शासक का नाम पूछ रहा है। विजयनगर का सबसे महान शासक A Veer Narasimha, B Krishnadevaraya, C Achyuta Raya या डी सदाशिव राय। तो विजयनगर का सबसे महान शासक कृष्णदेव राय हो जाएगा, जो कि संगम वंश के संस्थापक थे। कौन थे? संगम वंश के संस्थापक थे, जिनका हरिहर एवं बुक्का दोनों बेटा था, जो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किया था। देख सकते हैं सबसे महान शासक था कृष्णदेव राय। बारह का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। वास्को डिगामा भारत कब पहुंचा था? वास्को डिगामा भारत कब पहुंचा था? ए सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे, सत्रह मार्च पंद्रह सौ अंठानवे, सत्रह मार्च चौदह सौ अंठानवे, सत्रह मई पंद्रह सौ अंठानवे। वास्को डिगामा भारत पहुंचा था सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को। कब पहुंचा था? सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को वास्को डिगामा भारत पहुंचा था। चलिए यहाँ पे गोरपुरम का संबंध किससे है? देख सकते हैं गोरपुरम का संबंध किससे है? ए गाय, बी नगर, सी व्यापार या डी मंदिर। तो गोरपुरम का संबंध हो जाएगा मंदिर से संबंधित है। किससे? मंदिर से संबंधित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त हैं? ए दो, तीन, चार, पाँच। आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त हैं? तो पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा फ्रेंड। आईने अकबरी पांच भागों में विभक्त है। आईने अकबरी पांच भागों में विभक्त है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है।
औरंगजेब ने अपना जीवन का अंतिम भाग कहाँ बिताया था? ए पूर्वी भारत, बी पश्चिमी, सी दक्षिणी या डी उत्तरी। तो औरंगजेब ने अपना जीवन का अंतिम भाग दक्षिण भारत में बिताया था। कहाँ? दक्षिण भारत में। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। औरंगजेब अपना जीवन का अंतिम भाग दक्षिण भारत में बिताया था। सोलह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं शेख मुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? शेख मुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ स्थित है? A Agra, B Delhi, C Ajmer, D Fatehpur Sikri. तो देख सकते हैं शेख मुद्दीन चिश्ती का दरगाह अजमेर में स्थित है। कहाँ स्थित है फ्रेंड? अजमेर में स्थित है। सत्रह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? ए सत्रह सौ तिरपन, बी सत्रह सौ तिहत्तर, सी अठारह सौ तिरपन या डी इनमें से कोई नहीं। तो भारत में रेलवे की शुरुआत हुआ था अठारह सौ तिरपन में हुआ था। कब हुआ था फ्रेंड? अठारह सौ तिरपन में हुआ था, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में। देख सकते हैं अठारह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, जलियांवाला बाग हत्याकांड किस वर्ष हुआ था? तो देख सकते हैं जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था ए 1919, बी 1920, सी 1921 या डी 1922। तो जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 को हुआ था। कब हुआ था फ्रेंड? 1919। देख सकते हैं 19 का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? ए 1910, बी 1912, सी 1911 या डी 1914। तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1911 में हुआ था। कब हुआ था? गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1911 में हुआ था। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसका प्रकाशन अबुल कलाम आजाद ने किया था? A New India, New India देख सकते हैं, अली हलाल देख सकते हैं, अल हिलाल, यंग इंडिया या कारामेड। तो अल हिलाल का जो देख सकते हैं प्रकाशन था जो अबुल कलाम आजाद ने किया था। बी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सिद्धू एवं कान्हू किस आंदोलन, देख सकते हैं सिद्धू एवं कान्हू ने किस विद्रोह का नेतृत्व किया था? ए मुंडा विद्रोह, बी संथाल विद्रोह, सी सन्यासी विद्रोह या हो विद्रोह। तो सिद्धू एवं कान्हू ने जो विद्रोह किया था वह संथाल विद्रोह का किया था। कौन सा विद्रोह? संथाल विद्रोह। बाईस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं कि भारत में अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? भारत में अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? A Bengal, B Punjab, C दक्षिण भारत या डी सभी। तो भारत में अस्थायी बंदोबस्त कहाँ लागू किया गया था? तो बंगाल में लागू हुआ था। कहाँ हुआ था फ्रेंड? बंगाल में लागू हुआ था। भारत में अस्थायी बंदोबस्त बंगाल में लागू हुआ था। देख सकते हैं ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? A Shri Chakravarti Rajagopalachari, Lord Mountbatten, Lal Bahadur Shastri या यहाँ पे रेड क्लिफ। तो देख सकते हैं स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल हैं, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन हो जाएगा फ्रेंड, लॉर्ड माउंटबेटन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। भारतीय संविधान का निर्माण कितना समय लगा? भारतीय संविधान के निर्माण में कितना समय लगा? ए दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह माह बारह दिन, तीन वर्ष ग्यारह माह ग्यारह दिन या तीन वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन। तो भारतीय संविधान का निर्माण में दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन समय लगा। पच्चीस का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो का अवशेष किस वर्ष मिला? ए 1920, बी 1921, सी 1922 या डी 1923। तो राखल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो का जो अवशेष मिला था वह 1922 में मिला था। कब मिला था फ्रेंड? 1922 में। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता का जो विशाल स्नानागार है, सिंधु सभ्यता का विशाल स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ था? तो यह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। विशाल स्नानागार कहाँ से मिला था? मोहनजोदड़ो से। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? देख सकते हैं फ्रेंड, ऑप्शन बताएंगे तो बहुत ही लंबा वीडियो हो जाएगा। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का ने किया था। किसने? हरिहर एवं बुक्का ने। तीन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए चार नंबर क्वेश्चन, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की? प्रयाग प्रशस्ति की रचना हरिसेन ने किया था। किसने? हरिसेन ने किया था प्रयाग प्रशस्ति की रचना। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, महावीर, देख सकते हैं कि महावीर ने पार्श्व के सिद्धांत के साथ नया सिद्धांत क्या जोड़ा था? यह ब्रह्मचर्य का सिद्धांत जोड़ा था। क्या? ब्रह्मचर्य का सिद्धांत हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर, महाभारत की रचना किसने की? महाभारत की रचना किसने की? ऑप्शन डी हो जाएगा वेद व्यास। महाभारत की रचना वेद व्यास ने किया था। देख सकते हैं किस शासक को भारत का नेपोलियन की संज्ञा दी गई? समुद्रगुप्त हो जाएगा। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है।
सोलह जनपद में सबसे शक्तिशाली जनपद कौन था? सोलह जनपद में सबसे शक्तिशाली जनपद मगध था। सबसे शक्तिशाली जनपद का नाम मगध साम्राज्य था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, इब्न बतूता किस देश का यात्री था? इब्न बतूता किस देश का यात्री था? तो यह मोरक्को का यात्री था। इब्न बतूता मोरक्को का यात्री था। कुतुब मीनार का निर्माण शुरू किसने किया? तो कुतुब मीनार का निर्माण शुरू किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का निर्माण शुरू किया था। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर जो क्वेश्चन है कि उत्तर भारत में से भक्ति आंदोलन का आरंभ किस संत ने किया था? तो उत्तर भारत से भक्ति आंदोलन का आरंभ रामानंद ने किया था। किसने? रामानंद ने किया था। कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो कैप्टन हॉकिंस आया था जहांगीर के दरबार में। कैप्टन हॉकिंस आया था जहांगीर के दरबार में आया था। नेक्स्ट नंबर, दीन इलाही किससे संबंधित है? तो देख सकते हैं फ्रेंड, दीन इलाही है जो कि किससे संबंधित है? तो यह हो जाएगा अकबर से। किससे? अकबर से संबंधित है दीन इलाही। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, स्थापत्य कला का सबसे अधिक विकास किसके समय में हुआ था? तो स्थापत्य कला का सबसे अधिक विकास शाहजहां के समय में हुआ था। किसके समय में हुआ था? शाहजहां के समय में। चौदह का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, भारत का अंतिम मुगल शासक कौन था? भारत का अंतिम मुगल शासक था बहादुर शाह जफर। भारत का अंतिम मुगल शासक था बहादुर शाह जफर था। पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। देख सकते हैं फ्रेंड, डायरेक्ट आंसर बता रहे हैं ताकि आप लोग जल्दी जल्दी में सभी क्वेश्चन को देख सकें। मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुआ था। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुआ था। Next number, East India Company की स्थापना कब हुआ था? ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 ईस्वी में हुआ था। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1600 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, 1920 में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो 1920 में हुआ था असहयोग आंदोलन। 1920 में असहयोग आंदोलन हुआ था। देख सकते हैं 18 का ऑप्शन नंबर ए बी हो जाएगा, असहयोग आंदोलन। देख सकते हैं दांडी किस राज्य में स्थित है? दांडी किस राज्य में स्थित है? तो यह हो जाएगा गुजरात में। दांडी है जो कि गुजरात में स्थित है।
दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? तो यह हो जाएगा option number D, Subhash Chandra Bose ने। दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। देख सकते हैं फ्रेंड, पूना समझौता कब हुआ? तो पूना समझौता 1932 में हुआ था। पूना समझौता कब हुआ था फ्रेंड? 1932 में हुआ था। काला कानून किसे कहा जाता है? तो देख सकते हैं फ्रेंड, काला कानून रॉलेट एक्ट को कहा जाता था। रॉलेट एक्ट को काला कानून कहा जाता था। देख सकते हैं उन्नीस सौ उनचास में कौन सा आंदोलन हुआ था? देख सकते हैं 1942 होगा फ्रेंड। 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? यह भारत छोड़ो आंदोलन। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो ये हो जाएगा बी आर अंबेडकर थे। प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वह बी आर अंबेडकर जी थे। चलिए नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार संप्रभुता निहित किसमें है? तो यह संविधान में है। किसमें? संविधान में संप्रभुता निहित है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन में देखेंगे, सिंधु घाटी में देख सकते हैं सिंधु घाटी के निवासी को किस धातु का ज्ञान नहीं था? तो लोहा धातु का ज्ञान नहीं था। सिंधु घाटी के निवासी को लोहा धातु का ज्ञान नहीं था। चलिए देख सकते हैं हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, कांस्य युग की सभ्यता है। कौन सा युग? कांस्य युग की सभ्यता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? तो देख सकते हैं फहियान। कौन आया था फ्रेंड? गुप्त काल में फहियान भारत आया था। कौन सा चीनी यात्री? फहियान। नेक्स्ट नंबर, इंडिका के लेखक कौन है? तो देख सकते हैं इंडिका के लेखक हो जाएगा मेगास्थनीज। इंडिका के लेखक मेगास्थनीज हैं। चलिए देख सकते हैं अशोक किस वंश का शासक था? तो अशोक हो जाएगा मौर्य वंश का शासक। अशोक किस वंश का था? मौर्य वंश का शासक था। पुराणों की संख्या कितना है फ्रेंड? तो देख सकते हैं पुराणों की संख्या 18 हो जाएगा। पुराणों की संख्या कितना है? देख सकते हैं पुराणों की संख्या 18 हो जाएगा। महाभारत की रचना किस भाषा में हुई थी? तो यह संस्कृत में हुआ था। महाभारत की रचना संस्कृत में हुआ था। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, श्वेतांबर एवं दिगंबर, श्वेतांबर एवं दिगंबर किस धर्म से संबंधित है? तो यह जैन धर्म से। श्वेतांबर एवं दिगंबर जैन धर्म से संबंधित है।
चलिए नेक्स्ट नंबर, त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? तो देख सकते हैं फ्रेंड, त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। त्रिपिटक बौद्ध धर्म से संबंधित है। देख सकते हैं त्रिपिटक है जो बौद्ध धर्म से संबंधित है। अलबरूनी किसके साथ, अलबरूनी किसके साथ भारत आया था? तो मोहम्मद गजनी के साथ। अलबरूनी किसके साथ आया था? मोहम्मद गजनी के साथ भारत आया था। दस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, इब्न बतूता ने अपनी यात्रा वृत्तांत का विवरण किस भाषा में लिखा था? तो इब्न बतूता ने अपनी यात्रा वृत्तांत को किस भाषा में लिखा था? तो यह अरबी भाषा में लिखे थे। किस भाषा में? अरबी भाषा में लिखे थे। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अपनी यात्रा वृत्तांत इब्न बतूता अरबी भाषा में लिखे थे। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, किस शासक ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद परिवर्तित किया था? तो यह हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक ने। किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद परिवर्तित किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, तलवंडी किसका जन्म स्थान है? तो तलावंडी किसका जन्म स्थान है? ऑप्शन बी हो जाएगा गुरु नानक का। तलावंडी है जो कि गुरु नानक का जन्म स्थान है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, देख सकते हैं नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि रूस में भारत विद्या का जनक किसे कहा जाता है? जीएस लिबे, देख सकते हैं लिब, लिबीदेव को, जीएस लिबीदेव को रूस में भारत विद्या का जनक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर, हम्पी किस साम्राज्य से संबंधित है? तो देख सकते हैं हम्पी है जो विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है। किस साम्राज्य से? विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है। हम्पी विजयनगर साम्राज्य से संबंधित है। देख सकते हैं तमाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था? तमाकू पर किस शासक ने प्रतिबंध लगाया था? तो देख सकते हैं यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जहांगीर ने। किसने? जहांगीर ने प्रतिबंध लगाया था। आईने अकबरी कितने भागों में विभक्त हैं? तो आईने अकबरी देख सकते हैं कितने भागों में विभक्त हैं? ऑप्शन डी हो जाएगा पांच भागों में। कितने? पांच भागों में विभक्त हैं। दीन इलाही किससे संबंधित है? देख सकते हैं दीन इलाही किससे संबंधित है? तो यह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दीन इलाही अकबर से संबंधित है। देख सकते हैं कि कौन सा मुगल बादशाह को आलमगीर के नाम से जाना जाता है? आलमगीर के नाम से औरंगजेब को जाना जाता है। आलमगीर के नाम से औरंगजेब को जाना जाता है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, अकबरनामा की रचना किसने की? अकबरनामा की रचना किसने की? तो देख सकते हैं अकबरनामा की रचना अबुल फजल ने किया था। किसने? अबुल फजल ने। अकबरनामा की रचना अबुल फजल ने किया था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, कि पानीपत का प्रथम युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो यह 1526 में हुआ था। पानीपत का प्रथम युद्ध 1526 में हुआ था। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, दामन इको क्या है? देख सकते हैं दामन इको क्या था? तो दामन इको एक भूभाग था। दानम इको देख सकते हैं दामिन इको था जो कि एक भूभाग था, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अस्थायी बंदोबस्त संबंधित है, तो अस्थायी बंदोबस्त है जो संबंधित हो जाएगा कार्नवालिस से। किससे? कार्नवालिस से संबंधित है अस्थायी बंदोबस्त। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है, पुर्तगालियों ने गोवा पर कब अधिकार किया? तो पुर्तगालियों ने गोवा पर 1510 में अधिकार किया। पुर्तगालियों ने गोवा पर 1510 में अधिकार किया। नेक्स्ट नंबर, बंगाल विभाजन की घोषणा किस वर्ष हुई थी? बंगाल विभाजन की घोषणा हुई थी 1905 में। बंगाल विभाजन की घोषणा 1905 में हुआ था। कब हुआ था? 1905 में। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन को देखेंगे, सिंधु सभ्यता में विशाल स्नागर का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ था? तो यह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। सिंधु सभ्यता में विशाल स्नागर जो प्राप्त हुआ था वह मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ था। पुराणों की संख्या देख सकते हैं फ्रेंड, पुराणों की संख्या पूछ रहा है तो पुराणों की संख्या 18 हो जाएगा। पुराणों की संख्या 18 हो जाएगा। देख सकते हैं ऑप्शन दिया हुआ है फ्रेंड, नीचे में है, पुराणों की संख्या 18 है। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन है कि महावीर ने पार्श्वनाथ के सिद्धांत के साथ नया सिद्धांत जोड़ा था ब्रह्मचर्य का। कौन सा सिद्धांत जोड़ा था? ब्रह्मचर्य का सिद्धांत जोड़ा था। चलिए, प्रयाग प्रशस्ति किनकी रचना है? प्रयाग प्रशस्ति हरिसेन की रचना हो जाएगा। प्रयाग प्रशस्ति है जो कि हरिसेन की रचना है। तो चलिए देख सकते हैं अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? तो अर्थशास्त्र के लेखक हो जाएगा जो कि देख सकते हैं कौटिल्य हो जाएगा। कौन हो जाएगा फ्रेंड? कौटिल्य हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड आज के लिए इतना ही। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे फ्रेंड, जल्द ही इसका दूसरा पार्ट लेकर आने वाले हैं, तो वीडियो को लाइक शेयर कर दे। चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि पल पल की अपडेट यहाँ से आपको मिलती रहेगी। तो चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।